HaryanaPolice CONSTABLE exam के लिए Haryana Samanya Gyan के करेंगे टॉप 50 क्वेश्चंस। तो वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, हरियाणा में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सम्मिलित प्रमुख व्यक्तियों में कौन शामिल नहीं था? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, रिसाल सिंह। क्रांति का बिगुल हरियाणा में सर्वप्रथम कहाँ पे बजा था? तो ये बजा था अम्बाला छावनी। 24 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली से अंग्रेजी सेना की टुकड़ी विद्रोहियों को दबाने के लिए कहाँ आई? तो ये आई ऑप्शन ए रोहतक। नारनौल के समीप नसीबपुर नामक गांव में लड़े गए स्वाधीनता संग्राम युद्ध में अंग्रेजों ने किन तीन शक्तियों को नष्ट किया था? तो ये किया था ऑप्शन ए रेवाड़ी, झज्जर और जोधपुर। प्रथम स्वाधीनता संग्राम में बल्लभगढ़ के किस राजा ने दिल्ली में क्रांतिकारी सेनाओं का नेतृत्व किया था? ऑप्शन बी राजा नाहर सिंह। निम्नलिखित में से प्रदेश की किस रियासत ने अठारह सौ सत्तावन की जनक्रांति में अंग्रेजों को महत्वपूर्ण सहयोग दिया था? तो ऑप्शन बी तावड़ू। कांग्रेस के दूसरे अठारह सौ अस्सी ईस्वी के कलकत्ता अधिवेशन में हरियाणा का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो ये सभी पंडित दीनदयाल शर्मा, लाला मुरलीधर। बल्लभगढ़ के अंतिम राजा का नाम बताइए जो अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में शहीद हुआ था। तो ऑप्शन ए नाहर सिंह। किस जगह की क्रांति का नेतृत्व शहजादा मोहम्मद आजम ने किया? Option C Hisar. Hudson ने रोहतक को किस राज्य के अधीन किया? तो ऑप्शन डी जींद। हरियाणा एक लैंड लॉक्ड राज्य है जो निम्न के बीच स्थित है। ऑप्शन डी सत्ताईस डिग्री उनतालीस मिनट से तीस डिग्री पचपन मिनट। हरियाणा का अक्षांशीय विस्तार कितना है? ऑप्शन बी सत्ताईस डिग्री उनतालीस मिनट से तीस डिग्री पचपन मिनट। हरियाणा राज्य का देशांतरीय विस्तार है। ऑप्शन ए चौहत्तर डिग्री सत्ताईस मिनट अट्ठाईस सेकंड पूर्वी देशांतर से सतहत्तर डिग्री छत्तीस मिनट पाँच सेकंड पूर्वी देशांतर के मध्य। हरियाणा राज्य का क्षेत्रफल कितना है? तो ऑप्शन बी चौवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर। हरियाणा का मैदानी भाग समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर स्थित है? तो नौ सात सौ से नौ सौ फीट।
निम्न में से कौन सा प्रदेश हरियाणा के उत्तर पूर्व में अवस्थित है? तो ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश। हरियाणा के दक्षिण पूर्व में कौन सा प्रदेश अवस्थित है? तो ऑप्शन ए दिल्ली। मोरनी पहाड़ियों की औसत ऊंचाई है तो 1514 मीटर। निम्न में से कौन सा प्रदेश हरियाणा के पश्चिम में अवस्थित है? Option B Rajasthan. हरियाणा के किस भाग में शिवालिक पर्वत श्रेणियां स्थित हैं? तो ऑप्शन बी उत्तर पूर्वी। समुद्र से दूर स्थित होने के कारण हरियाणा की जलवायु है तो अर्ध उष्ण। हरियाणा में जुलाई से सितंबर महीने के मध्य किन पवनों द्वारा वर्षा होती है? तो दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी पवन। हरियाणा राज्य की महत्वपूर्ण, सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है तो ये है आपकी ऑप्शन ए यमुना नदी। निम्न में से कौन सी नदी मेवात जिले की पहाड़ियों जैसे कि मनोहरपुर और जीतगढ़ के निकट से निकलती है? तो ऑप्शन ए साहिबी। घग्गर नदी का उद्गम स्थल है तो ऑप्शन ए शिमला के समीप डागसई। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है मारकंडा किस नदी की प्रमुख सहायक नदी है? तो ऑप्शन बी सरस्वती। निम्न में से किस नदी का उद्गम स्थल नाहन के पास शिवालिक पहाड़ियों से है? तो मारकंडा। मेवात जिले के नूंह के निकट मेवात की पहाड़ियों से निम्न में से कौन सी नदी निकलती है? Option B Indori. Tangri किस नदी की प्रमुख सहायक नदी है? Option D Markanda. कौन सी नदी हरियाणा के दक्षिणी भाग में प्रवेश करती है? तो ऑप्शन ए कृष्णावती नदी। हरियाणा राज्य को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो ऑप्शन सी दो। हरियाणा में निम्न में से किस खाद्यान्न की खेती की जाती है? तो ये सभी चावल, गेहूं और चना। पश्चिमी यमुना नहर द्वारा हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले में सिंचाई की जाती है? तो ये सभी करनाल, सोनीपत, रोहतक। निम्न में से कौन सी हरियाणा की प्रमुख फसल नहीं है? तो ये हो जाएगी चाय, ऑप्शन सी। गेहूं उत्पादन की दृष्टि से हरियाणा का भारत में कौन सा स्थान है? ऑप्शन डी चौथा। हरियाणा का कौन सा जिला बासमती चावल के उत्पादन में विश्व प्रसिद्ध होने के कारण धान का कटोरा नाम से जाना जाता है?
तो ऑप्शन बी करनाल। राज्य के किस जिले में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है? Option D Sirsa. Haryana में चावल की खेती मुख्यतः किन जिलों में होती है? तो ये सभी करनाल, कैथल और कुरुक्षेत्र। राज्य के किस जिले में बाजरा का उत्पादन होता है? तो ऑप्शन डी हिसार। गन्ना उत्पादन में हरियाणा का कौन सा जिला अग्रणी है? तो ऑप्शन डी यमुनानगर। हरियाणा राज्य में कुल संरक्षित वन क्षेत्रफल कितना पाया जाता है? तो ऑप्शन ए ग्यारह सौ अट्ठावन वर्ग किलोमीटर। राज्य के अभिलिखित वन क्षेत्र का प्रतिशत है तो 3.53 प्रतिशत। राज्य के कुल अभिलिखित वन क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग में आरक्षित वन क्षेत्र पाए जाते हैं? तो 15.97 परसेंट। राज्य के कुल अभिलिखित वन क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग में संरक्षित वन क्षेत्र पाए जाते हैं? तो चौहत्तर पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत। राज्य में कुल वनाच्छादन एवं वृक्षाच्छादन है तो तीन हज़ार तीन वर्ग किलोमीटर में। हरियाणा के कुल भौगोलिक क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग में वनाच्छादन एवं वृक्षाच्छादन है? तो ऑप्शन बी 3.59 प्रतिशत। राज्य में कुल वनाच्छादन है तो पंद्रह सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर में। निम्न में से कौन सी संस्था पिंजौर में गिद्ध संरक्षण केंद्र को सहयोग नहीं दे रही है? तो animal welfare association of Russia UK. राज्य के कुल कितने क्षेत्र में अवर्गीकृत वन क्षेत्र हैं? एक सौ बावन वर्ग किलोमीटर। बीरबारा वन्यजीव अभयारण्य किस जिले में है? तो ऑप्शन ए जींद। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।